इशुइंग ओनिवाइस तो फिर उसको कंपल सरी रेजिस्ट्रेशन है सेक्शन 24 में उसको अपना रेजिस्ट्रेशन करवा नहीं परता है लेकिन एजन नॉट इशुइंग ओनिवाइस याद करो अगर आपने मेरा क्लास किया होगा तो फिर वो केस में यहां पे ध्यांसे अब मेरा पांट सुना जो भी गूट्स उसने विखा उसका टैक्स प्रिंशिपल देगा लेकिन लेकिन जब हम सेक्शन 22 में थ्रेशोल निकालेंगे तो एजन करते वग उसने जो फिर प्रिंशिपल के भिहाब पर सेल किया वह भी आपकरेंगे मतलब एजन का जाएगा मतलब यह एड करके देखा जाएगा कि उसने रजिस्ट्रेशन लेना चाहिए यह नहीं लेना चीए मतलब 5 प्लस 10 एने 15 तो ओके 20 लाग के नीचे नहीं लो अगर 5 प्लस 18 एने 23 विसलाग के उपर रेजिस्ट्रेशन ले लो अगर वो 40 लाग की लिमीट होगी एक्स कि उप मतलब यह मतलब यहां बाता।